तो और भाई लोग और उनकी बहन लोग, क्या हालचाल है यार, स्वागत है तुम लोगों का Azaad Gaming में। आज का video है ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम कंपेयर करने वाले हैं AKM versus M762 Beryl का। मतलब जितने भी लोग pubg खेलते हैं ना, मतलब कोई gun उनको गेम में मिले ना मिले, मतलब इन दोनों gun में से एक gun तो उनके पास होना चाहिए, मतलब ऐसी सोच हो जाती है, मतलब कतई जहर gun है दोनों। लेकिन हम कंपेयर करेंगे real life में, इन गेम नहीं, मतलब real life में कंपेरिजन करो यार इन गेम करो, दोनों का सिमिलैरिटी है, क्योंकि pubg एक रियलिस्टिक गेम है तो सारी चीज़ें रियल ही है इनमें भी, तो बहुत मजा आने वाला है। सीरियसली बोलता आज हम कंपेयर करेंगे, मतलब किसने बनाया, कैसे बनाया, कितना रेंज होता है इन गोलियों का, कितना डैमेज होता है, तो सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग video है, तो video को स्टार्ट से लेके एंड तक ज़रूर देखना, बड़ा मजा आएगा, सीरियसली बोलता हूँ। और video पसंद आएगा ना तो एक लाइक ज़रूर कर देना, तुम्हारे भाई का हेल्प कर दो प्लीज़, शेयर कर देना अपने फ्रेंड सर्कल में, और सब्सक्राइब किए बिना तो जाना मत जितने भी नए लोग हो। और बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हो तुम लोग, तो इस प्यार को और बढ़ाओ यार, जल्दी से जल्दी हज़ार सब्सक्राइबर पूरे करो। और जो नए हैं इस चैनल पे उनके लिए बता दूं कि मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग गेम प्ले रोज़ डालता हूं अपने चैनल पे, तो एक बार ज़रूर चेकआउट करना मेरा चैनल, और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे भी दे दी है एक video का एग्जाम्पल के लिए, तो जाके ज़रूर देखना उस चैनल को। इस video को देखने के बाद यदि पसंद आएगा तो सपोर्ट करना मत भूलना। और बिना बकवास के इस video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम AKM की। तो AKM डिजाइन हुआ था नाइनटीन फिफ्टीज़ में, मतलब 1950 के बाद यह डिजाइन हुआ था, और इसको डिजाइन करने वाले इंसान थे मिकाइल कैलाशनिकन, मतलब एक रशियन जनरल खुद ने डिजाइन किया था इस gun को। और ये सर्विस में आई थी करीबन उन्नीस सौ उनसठ, मतलब 1959 से सर्विस में आई थी ये gun, और अभी तक ये gun चल रही है। वहीं बात करूं मैं M762 Beryl की, तो beryl बहुत ज़्यादा नई gun है जो 1995 से 1996 के बीच में डिज़ाइन किया गया था, और ये कोई इंडिविजुअल इंसान ने डिज़ाइन नहीं किया था, ये एक पोलैंड की कंपनी है, फेवराइका ब्रॉनी नाम की कंपनी है पोलैंड की, जो gun बनाने का काम करती है, तो उसी ने डिज़ाइन किया था 1996 में। लेकिन एक साल के बाद ही ये लॉन्च हो गया और 1997 में ही लॉन्च हो गया, तो करीबन बहुत ज़्यादा नई gun है, करीबन 47 ईयर का गैप है बीच में। तो ऑफकोर्स यदि AKM बहुत अच्छी gun है तो उससे भी बहुत ज़्यादा अच्छी gun होगी M762। लेकिन आप लोगों को एक और चीज़ बता देता हूँ कि AKM को AK-74 के नाम से भी जाना जाता है, और AK-74 मतलब AKM और AK-47 को दोनों को एक ही इंसान ने डिजाइन किया है। जी हाँ। और भाई साहब बात करूं इन दोनों की वेट की, तो वेट में AKM और M762 में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। यदि AKM का देखूं तो 3.3 केजी है और M762 का देखूं तो 3.35 केजी है, तो एकदम माइनर सा डिफरेंस है। लेकिन यहाँ पे ये मत समझना कि बहुत ज़्यादा हल्की gun है, नहीं, यहाँ पे कोई एंगल, कोई ग्रिप, कोई मजल कुछ नहीं लगा हुआ, कोई एक्सटेंडेड तक नहीं लगा हुआ है इस gun में, तब 3.3 केजी का है। लेकिन ये सब लगाने के बाद ये करीबन 5 किलो से भी ज़्यादा का हो जाता है, इसलिए बहुत ज़्यादा रिकॉइल होता है इन दोनों gun में, तो बहुत ज़्यादा भारी gun है। और वहीं बात करूँ इन दोनों gun की रेट ऑफ फायर की, तो सबसे पहले तो आप लोगों को बता दूं कि रेट ऑफ फायर होता क्या है। रेट ऑफ फायर होता है राउंड पर मिनट, मतलब किसी भी gun का मतलब एक मिनट में वो कितना बुलेट फायर कर सकता है उसको बोलते हैं हम रेट ऑफ फायर उस gun का, या फिर राउंड पर मिनट, मतलब एक gun एक मिनट में कितना ज़्यादा बुलेट फायर कर सकती है। तो AKM करीबन 600 से 650 राउंड, मतलब 600 से 650 बुलेट वो फायर कर सकती है एक मिनट के अंदर अंदर।
लेकिन वहीं मैं बात करूं
M762 beryl की, तो बैरल भाई साहब 700 राउंड पर मिनट चलाता है, करीबन एक मिनट के अंदर अंदर 700 बुलेट फायर कर सकता है बैरल M762, जो 50 बुलेट ज़्यादा है AKM से। ऐसा नहीं है कि सिर्फ रियल लाइफ में ज़्यादा चलाता, नहीं, इन गेम भी भाई साहब AKM से ज़्यादा बुलेट फायर करने का ताकत रखता है M762। इसमें स्पीड ज़्यादा होती है फायर करने की, बुलेट ज़्यादा हम लोगों को 40 ही मिलती है यदि एक्सटेंडेड हम लगाते हैं, लेकिन फिर भी स्पीड बढ़ जाता है M762 का। लेकिन भाई साहब मैं एक चीज़ के बारे में और भी बात करना चाहूंगा, effective firing range. Effective firing range वो होता है मतलब आप कितनी दूरी से गोली चलाओगे जो बंदा डैमेज होगा, बंदे को गोली लगेगी, बंदा मरेगा। तो AKM का 350 मीटर, सिर्फ तीन सौ, साढ़े तीन सौ मीटर बहुत होता है PUBG में, लेकिन रियल लाइफ में ये कम होता है। तो इफेक्टिव फायरिंग रेंज है AKM का 350 मीटर। आप 350 मीटर पे गोली चलाते हो तो बंदे को लगेगा गोली और डैमेज होगा बंदा। लेकिन वही मैं बात करूं M762 beryl का, तो बैरल भाई साहब इससे दुगना रेंज देता है। जहां वो 350 दे रहा था तो ये 600 मीटर की दूरी पे देता है कि बंदा को डैमेज होगा, 600 करीबन, उससे भी ज़्यादा होता है, लेकिन मैक्सिमम फायरिंग रेंज होती है जो बैरल का वो होता है 600 मीटर। और यहाँ पे बैरल के में एक चीज़ और भी एडवांस दिया गया है, वही चीज़ है कि आप कम रेंज कर सकते हो बैरल में, मतलब आपको चलाना है 100 मीटर पे ही बंदा है तो आपको ज़्यादा स्पीड ना देखते हुए कम रेंज कर सकते हो। आपको 100 मीटर पे उसमें कुछ चीज़ें होती है उस gun में, वो आप एडजस्टमेंट कर सकते हो, साइट एडजस्टमेंट बोलते हैं उसको। तो आप 100 मीटर पे चलाना है तो 100 मीटर पे चला सकते हो, 200 मीटर पे चलाना है, 500 मीटर पे चलाना है तो वहाँ तक उतना आप एडजस्ट कर सकते हो। आप देखोगे ये चीज़ gun के अंदर भी दिया गया है, इन गेम भी दिया गया है। जब आप देखोगे तो AKM में सिर्फ दो ऑप्शन मिलते हैं आपको, एक ऑटो का एक सिंगल का। लेकिन वहीं इसमें M762 beryl में आपको तीन ऑप्शन मिलता है, एक ऑटो का, एक बस्ट का, एक और सिंगल का। तो तीन ऑप्शन मिलता है आपको M762 में, तो इसके कारण थोड़ा एडवांस है M762। और अब बात करते हैं भाई साहब इन दोनों की रियल प्राइस की। तो सबसे पहले तो आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि इस gun को कोई भी आम इंसान यूज़ नहीं कर सकता है। आम इंसान इन द सेंस कि आप हम नहीं, मतलब कोई भी पुलिस वाला तक इस gun को यूज़ नहीं कर सकता। ये gun सिर्फ और सिर्फ आर्मी यूज़ कर सकती है, मतलब मिलिट्री बेस, मिलिट्री जितने भी लोग होते हैं, मिलिट्री वाले, एयरफोर्स वाले, आर्मी वाले या फिर नेवी वाले, वो सब जो सेना के रक्षक होते हैं वो लोग यूज़ करते हैं, चाहे वो किसी भी देश के हों, किसी भी देश के, किसी भी देश का कोई भी आम इंसान इस gun को यूज़ नहीं कर सकता। ये gun सिर्फ और सिर्फ वॉर में यूज़ किया जाता है, जब कभी एक दूसरे देश से लड़ाई होती है तब यूज़ किया जाता है इस gun को, या फिर किसी भी टेररिज्म के खिलाफ लड़ना होता है, कहीं पे कैंपिंग जो भी हो सकता है, वो सारी चीज़ें जो एक सर्जिकल स्ट्राइक होती है उन सारी जगहों पे ये gun यूज़ किए जाते हैं। तो इस gun का कीमत पहले ज़्यादा था AKM का, अभी पहले करीबन 1 लाख से ज़्यादा था gun का कीमत, अभी करीबन 80,000 या 90,000 हो गया AKM का gun का कीमत, और ये आम आदमी खरीद नहीं सकता इस gun को। तो AKM की अभी कीमत है 1 लाख के करीबन, 90 से 1 लाख के बीच में है इसका दाम। और वहीं बात करूँ M762 का रेट प्राइस की, तो भाई साहब 1.5 लाख से ज़्यादा उसका प्राइस है M762, क्योंकि वो नया gun है, मतलब इतना भी नया नहीं है, लेकिन AKM के कंपैरिजन में वो बहुत नया है, इसलिए उसका अभी दाम ज़्यादा है, 1.5 लाख से भी ज़्यादा दाम है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को video पसंद आया होगा, और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का video देखने के लिए। जिन लोगों को video पसंद आया ना तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए होगे ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे क्लिक कर लो भाई साहब, बहुत खुशी होगी मुझे। और इस तरह के बहुत सारे वीडियोज़ आप लोगों तक पहुँचाते रहूँगा, और गेम प्ले का video तो रोज़ ही आता रहता है चैनल पर। और नीचे डिस्क्रिप्शन पर discord का लिंक है, आप लोगों को बहुत बोल रहे थे मुझे कि discord ज्वाइन करना है, discord ज्वाइन, बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं, तो मैं discord बना लिया हूँ अपना। तो आप लोग जिनको भी मेरे discord ज्वाइन करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। और नीचे एक instagram का भी लिंक होगा, आप जाके वहाँ पे फॉलो कर लो मुझे instagram पे, ताकि वहाँ पे आप लोगों से अच्छी अच्छी बातें कर सके, बहुत सारे मीम्स पढ़ सके आप लोगों के साथ, बहुत सारे वीडियो शेयर कर सके। तो ज़रूर से जाके instagram पे मुझे फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, और या तो टाइप कर सकते हो at the rate it's me Azaad, वहाँ पे मैं मिल जाऊँगा आप लोगों को। तो बहुत बहुत शुक्रिया, और प्लीज़ मेरे video को शेयर कर देना अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि वो लोग भी इस video का मज़ा ले सके। तो बहुत बहुत शुक्रिया, और ये ज़रूर बताना कि M762 और AKM में आपकी फेवरेट gun कौन सी है, ये ज़रूर बताना, और रीज़न ज़रूर बताना कि किस लिए फेवरेट है आप लोगों को, कि शॉर्ट रेंज में मारते हैं अच्छे गोली, या फिर बहुत सारे रीजंस होते हैं, तो आप लोग ज़रूर बताना उस रीज़न को कमेंट सेक्शन में। मैं मिलता हूँ अगले video के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।